भारत के पड़ोसी देश म्यांमार में बड़ी राजनीतिक उठापटक की खबर है। यहाँ के सबसे बड़े नेता आंग सान सू की राष्ट्रपति और सत्तारूढ़ पार्टी के अन्य वरिष्ठ नेताओं को हिरासत में लेने की खबर है। सूचना यह भी है कि सेना ने तख्ता पलट कर दिया है। सूत्रों के मुताबिक सेना ने एक साल के लिए देश को अपने नियंत्रण में ले लिया है। कहा जा रहा है कि यह कदम सरकार और सेना के बीच बढ़ते तनाव के बाद उठाया गया है। उल्लेखनीय है कि पिछले वर्ष 8 नवंबर को हुए आम चुनाव में व्यापक धांधली के बाद सेना द्वारा जनवरी में तख्ता पलट की आशंका व्यक्त की जा रही थी। बताया तो यह भी जा रहा है कि सेना ने आंग सान सू की को हाउस अरेस्ट के तहत हिरासत में ले लिया है। इतना ही नहीं, म्यांमार की राजधानी नेपिता में संचार के सभी माध्यमों को बैन कर दिया गया है। फोन और इंटरनेट सर्विस को भी निलंबित कर दिया गया है तथा नेशनल लीग डेमोक्रेसी पार्टी के एक्सेस को भी खत्म कर दिया गया है। वहीं तख्ता पलट की आशंका के बीच state counsellor Aung San Suu Kyi के साथ साथ राष्ट्रपति विन म्यांत को हिरासत में लिया गया है। नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी के प्रवक्ता मायो न्यांच ने बताया कि म्यांमार की काउंसलर आंग सान सू की और सत्तारूढ़ पार्टी के अन्य वरिष्ठ नेताओं को सुबह हिरासत में लिया गया। उल्लेखनीय है कि पिछले साल के चुनाव के बाद म्यांमार के सांसद राजधानी नेपिता में संसद के पहले सत्र के लिए सोमवार को एकत्रित होने वाले थे। हालाँकि सेना के हालिया बयानों से सैन्य तख्ता पलट की आशंका दिख रही थी। सूची ने पार्टी ने संसद के निचले और ऊपरी सदन की कुल चार सौ छिहत्तर सीटों में से तीन सौ छियानवे पर जीत दर्ज की थी, जो बहुमत के आंकड़े 322 से कहीं अधिक था। लेकिन वर्ष 2008 में सेना द्वारा तैयार किए गए संविधान के तहत कुल सीटों में 25 प्रतिशत सीटें सेना को दी गई हैं, जो संवैधानिक बदलाव को रोकने के लिए काफी है। कई अहम मंत्री पदों को भी सैन्य नियुक्तियों के लिए सुरक्षित रखा गया है। सूची 75 देशों की सबसे अधिक प्रभावी नेता है और देश में सैन्य शासन के खिलाफ दशकों तक चले अहिंसक संघर्ष के बाद वो देश की नेता बनी। म्यांमार में सेना को टेटमदा के नाम से जाना जाता है। सेना के चुनाव में धोखाधड़ी का आरोप लगाया, हालाँकि वह इसके सबूत देने में नाकाम रही। देश के स्टेट यूनियन इलेक्शन कमीशन ने पिछले सप्ताह सेना के आरोपों को खारिज कर दिया था। इन आरोपों से पिछले सप्ताह उस वक्त राजनीतिक तनाव पैदा हो गया जब सेना के एक प्रवक्ता ने अपने साप्ताहिक संवाददाता सम्मेलन में एक पत्रकार के सवाल के जवाब में सैन्य तख्ता पलट की आशंका से इनकार नहीं किया।
मेजर जनरल जॉ मिन तुन ने कहा था कि सेना संविधान के मुताबिक कानून का पालन करेगी। Commander in chief senior general Min Aung Hlaing ने भी वरिष्ठ अधिकारियों को संबोधित करते हुए कहा कि अगर कानून को सही तरीके से लागू नहीं किया गया तो संविधान को रद्द कर दिया जाएगा। इसके साथ ही देश के कई बड़े शहरों की सड़कों पर बख्तरबंद वाहनों की तैनाती से सैन्य तख्ता पलट की आशंका बढ़ गई। हालाँकि शनिवार को सेना ने तख्ता पलट की धमकी देने की बात से इनकार किया और अज्ञात संगठनों एवं मीडिया पर उसके बारे में भ्रामक बातें फैलाने तथा जनरल की बातों को गलत तरीके से पेश करने का आरोप लगाया। सेना ने रविवार को भी अपनी बात दोहराते हुए तख्ता पलट की आशंका को खारिज किया और इस बार उसने विदेशी दूतावासों पर सेना के बारे में भ्रामक बातें फैलाने का आरोप लगाया था। अमेरिका में राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के अधिकारियों तथा विदेश मंत्रालय ने कहा कि उन्हें म्यांमार में हो रहे घटनाक्रम की पूरी खबर है। हालाँकि उन्होंने तख्ता पलट और नेताओं को हिरासत में लिए जाने की पुष्टि नहीं की है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.